सब्सक्राइब कीजिए PLUMBER SPECIALIST चैनल को और मेरे video सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन प्रेस कीजिए।
हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका PLUMBER SPECIALIST चैनल में। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो ये जगुआर का दोस्तों 3way diverter है। यहाँ पे सबसे पहले इसको मैं अनबॉक्सिंग कर लेता हूँ और ये आप देख सकते हो डाइवर्टर। दोस्तों इस डाइवर्टर की मदद से आज की इस video में मैं आपको आपको दोस्तों, दोस्तों body jet fitting करके बताऊंगा। दोस्तों ओपन body jet जो होता है उसके उसे आप कैसे फिट करते हो इसके बारे में आपको पूरी डिटेल्स में आपको दोस्तों बताऊंगा फिट करके। यहाँ पे आप देख सकते हो हॉट कोल्ड और ऊपर का तीन जो पॉइंट है दोस्तों इसका आउटलेट है, तो इसीलिए इसको 3 वे डाइवर्टर आप बोल सकते हो, जगुआर का 3 वे डाइवर्टर। तो दोस्तों इसमें हाफ इंच का पौने और हाफ का मैं एम एम इसमें लगेगा पाँच, तो मैं चार में दोस्तों टेबल टेप लगा चुका हूँ और एक मैं आपको लगा कर बता देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो। और दोस्तों ये video थोड़ा लंबा है लेकिन पूरी डिटेल्स मैं आपको बताऊंगा दोस्तों, एक एक आपको पॉइंट आपको इसमें समझाऊंगा दोस्तों कैसे फिट किया जाता है दोस्तों ओपन body jet. इसीलिए आप स्किप मत कीजिएगा, video में कोई भी गलत जानकारी नहीं है। आप अगर आप देखते हो, अगर आप दोस्तों video को पूरा देखते हो तो आपको पूरा आसानी से समझ में आ जाएगा। तो ओपन body jet जो है बॉडी शावर कैसे आप घर बैठे आप फिट कर सकते हो। अगर आप प्लम्बर हो तो आपको ये काम सीखना बहुत ज़रूरी है। और दोस्तों इस डाइवर्टर को मैं आपको एक बार खोल के भी बता देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो एलन की का मदद से ऊपर से और नीचे का भाग में स्क्रू है। तो ऊपर का जो भाग है देख सकते हो आप तीन, ये बॉडी जो है इसमें आउटलेट है और नीचे जो है तो दोस्तों हॉट और कोल्ड वाटर का इनलेट यहाँ पे मैं आपको जो बता रहा हूँ। तो इसमें दोस्तों मैं इसको लगा देता हूँ कवर को, और मैं दोस्तों अभी एम ए बी टी इसमें पहले सबसे पहले लगा दूंगा, उसके बाद मैं आपको बाथरूम में दोस्तों जो है पूरा एकदम डिटेल्स में आपको जानकारी दूंगा। इसका pipeline आपको कैसे करना है, कैसे आपको घीसी करना है, सब मैं आपको जानकारी दूंगा मेजरमेंट के साथ में। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये वाला भाग जो दोस्तों मिनिमम मैक्सिमम के लिए दिया गया है। तो सब, सबसे पहले दोस्तों पौने और हाफ का जो एम ए बी टी में मैंने टेबल टेप लगाया था उसको मैं टाइट कर देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो थोड़ा हल्का आपको सॉल्यूशन आपको दे देना है इसमें और आपको इसको दोस्तों टाइट कर देना है। दोस्तों video को स्किप मत कीजिएगा क्योंकि video में दिए गई महत्वपूर्ण जानकारी आपसे मिस हो सकती है, क्योंकि दोस्तों इसमें कोई भी दोस्तों गलत क्लिप एक भी नहीं है स्किप करने के लायक। यहाँ पे आप देख सकते हो। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे मैं एक दोस्तों जीआई का दोस्तों एक लंबा वाला टुकड़ा इसमें लगा देता हूँ ताकि इसको टाइट करने में आसानी हो। यहाँ पे आप देख सकते हो। और दोस्तों एडजस्टेबल पाना से इसको मैं फटाफट टाइट कर लेता हूँ। आपको ऐसे कर देना कर, करना है दोस्तों। अगर दोस्तों जीआई का ऐसे पाइप का पीस पड़ा है तो आपको आसानी से इसमें टाइट करने में आपको मदद मिलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। क्योंकि इसको जो है पूरा एम एम बी टी है, जो एम एम बी टी जो है तो पूरा एकदम चिपकना चाहिए एकदम बॉडी में जाकर, तो क्या है बाद में लीकेज का कोई चांसेस नहीं रहेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो। अब जो है दोस्तों इसको मैं टाइट कर चुका हूँ यहाँ पे।
अब मैं आपको दोस्तों यहाँ पे इसका मेजरमेंट के बारे में दिखा देता हूँ। दोस्तों ये बाथरूम जो है रेनोवेशन का इसमें काम हो रहा है, पुराना बाथरूम है। तो इसका जो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो इसका जो फ्लोरिंग का नाप है दोस्तों, डोरी ब्लू वाला जो भाग है नीचे से दोस्तों इसका फाइनल डोरी का नाप फ्लोरिंग का टॉप लेवल से नौ सौ एम एम में है। और ये जो डोरी है यहाँ पे आप देख सकते हो 600 का दोस्तों टाइल्स आएगा, तो उसका सेंटर में मुझे इसको लेना है। और ये डाइवर्टर को भी मैं इसका सेंटर में मार्क कर लेता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों दोनों जो दोस्तों मतलब एक टाइल्स का जो डोरी है उसका मुझे बी, बीच में लेना है, यानी 600 का टाइल्स आएगा तो 300 में इसका मुझे सेंटर करना है। और उसके बाद में मैं मैं मार्किंग कर लेता हूँ और मैं आपको फटाफट आपको बताता हूँ। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों मार्किंग हो चुका है, ताकि video ज़्यादा लंबा ना हो। मैं घिसी करने के बाद मैं आपको समझा दूंगा। यहाँ पे लेफ्ट राइट से जो है गर्म पानी का ठंडा और ठंडा पानी का कनेक्शन, बाकी सब मैं आपको अभी घिसी मारने के बाद में फिटिंग के साथ में आपको समझा दूंगा कैसे क्या मैंने मार्किंग किया था। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हल्का मैंने इसका तो ब्लेंडर चलाने का हल्का एक क्लिप ले लिया हूँ ताकि video पूरा। यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों घिसी जो है ग्लैंडर का, इसका ग्लैंडर से घिसी हो चुका है। अब मैं इसको दोस्तों छीसल और हथौड़ा से इसको सब घिसी को निकाल देता हूँ। ये आप देख सकते हो। अब जो है दोस्तों आप देख सकते हो घिसी जो है कटिंग हो चुका है। ताकि video ज़्यादा लंबा ना हो इसीलिए मैं आपको पूरा ज़्यादा क्लिप इसमें नहीं लिया हूँ, वेस्टेज फालतू क्लिप नहीं लिया हूँ, ताकि आपको पूरा आसानी से समझ सको आप कम टाइम में। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो तो सबसे पहले मैं इसका हॉट वाटर और कोल्ड वाटर कनेक्शन कर लूँगा। तो मैं इसका सेंटर नाप लिया हूँ वाल से दोस्तों, जो 22 इंच में मुझे इसका सेंटर रखना है डाइवर्टर का। तो इसमें से जो है गर्म पाइप का जो, जो पाँच सौ बारह है उसका टुकड़ा आ रहा है, तो इसको मैंने मैं सबसे पहले काट चुका हूँ। अब मैं इसमें सॉल्यूशन लगा देता हूँ। यहाँ पे आप देख देख सकते हो ये रेडीमेड पास ओवर नहीं है, मैं दोस्तों चार फोर्टी फाइव की मदद से पास ओवर इसको बनाया हूँ ताकि दोस्तों पानी का फोर्स में कोई दिक्कत ना आए। अब मैं इसको दोस्तों लगा देता हूँ, ये आप देख सकते हो, क्योंकि वहाँ पे लाइन ओवरटेक होगा तो सबसे पहले मुझे गर्म का लाइन में इसीलिए पास ओवर बनाकर दोस्तों उसमें मैं लगा दिया हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो। अब इसमें मैं टुकड़ा एक लगा देता हूँ, नाप लिया हूँ उसका टुकड़ा। और सबसे पहले दोस्तों डाइवर्टर का जो हॉट वाटर कनेक्शन इसको मैं फिक्स कर देता हूँ इसमें पाइप में और फिटिक्स में सॉल्यूशन देकर मैं इसमें इसमें लगा देता हूँ। और दोस्तों आप लोग video में अंत तक ज़रूर बने रहिए। मैं आपको इसका मेजरमेंट हाइट और दोस्तों बॉडी का शावर का जो जेट है उसको आपको कितना हाइट में रखना है सब मैं बताऊंगा, और कैसे करना है आपको पूरा डिटेल्स में आपको जानकारी इस video से आपको मिल जाएगी। फुल क्रिएटिव video है। यहाँ पे आप देख सकते हो आपको ऐसा डाइवर्टर लगाने के बाद में आपको बबल लेवल से आपको सीधा देख लेना है और आपको लेवल में रखना है ताकि दोस्तों नहीं तो बाद में प्लेट टेढ़ा हो जाता है।
और उसके बाद में इसका मैं दोस्तों गर्म का कनेक्शन हो चुका है और ये आप देख सकते हो बिल्कुल लेवल में है। अब मैं इसका दोस्तों कोल्ड वाटर का कनेक्शन भी सबसे पहले फिक्स कर देता हूँ यहाँ पे। आप देख सकते हो राइट साइड से कोल्ड वाटर का कनेक्शन और और इसका दोस्तों टुकड़ा जितना जितना बड़ा रहा वो नाप चुका हूँ। अब मैं इसको पाइप कटर की मदद से काट देता हूँ। और दोस्तों पाइप कटर से काटने के बाद में पाइप कटर से काटने का यही बेनिफिट है, उसका पाइप का अंदर का जो दोस्तों राफनेस है वो बिल्कुल नहीं मिलता है इसमें से। और इसमें से क्या है, बाद में चौकअप का चांसेस बहुत कम रहता है। और पाइप पूरा दोस्तों जैसे कंपनी का लोगों के साथ जैसे कटिंग आता है, आपको ऐसे ही बिल्कुल देखने को मिलेगा। और ये पाइप कटर अगर आप अगर दोस्तों आप परचेस करना चाहते हो तो मैं दोस्तों डिस्क्रिप्शन में मेरा डिस्क्रिप्शन में मेरा व्हाट्सएप नंबर दे दूंगा और इंस्टाग्राम का लिंक भी रहेगा, वहाँ से आप आप ऑर्डर कर सकते हो।
थोड़ा घुरा देगा।
दोस्तों इसका प्राइस आपको चौदह सौ रुपया पड़ेगा। अगर आप लेना चाहते हो तो मैं आपको कोरियर कर सकता हूँ यहाँ से। अगर आप दोस्तों इसको अमेजोन से परचेस करते हो तो इसका प्राइस दोस्तों बहुत ज़्यादा पड़ता है आपको। अब जो है दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो कोल्ड हॉट वाटर का और कोल्ड वाटर का कनेक्शन हो चुका है। अब मैं इसको फाइनल बबल लेवल देकर आपको दिखा रहा हूँ। बिल्कुल दोस्तों लेवल है, ऊपर का आप भाग देख सकते हो और ऊपर से भी मैं इसका आड़ा वाला भी लेवल कर चुका हूँ। अब मैं दोस्तों इसको डाइवर्टर जो है दोस्तों फिटिंग हो चुका है। अब इसका बॉडी शावर का जो पॉइंट है उसको मैं सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हो नाप ले लिया हूँ एक ऊपर से घुमाने के लिए इसको, मतलब चारों साइड का जो कनेक्शन है शावर के लिए। अब मैं इसमें एक दोस्तों लूज टुकड़ा लगाकर उसको ऊपर पुश कर चुक कर चुका हूँ। उसको आपको फिक्स नहीं करना है, आपको क्यों नहीं करना है मैं आपको बताता हूँ। और दोस्तों यहाँ पे मैं नाप लेता हूँ इसका। यहाँ पे आप देख सकते हो सेंटर टू सेंटर पाइप का सेंटर से जो दोनों पाइप का सेंटर है दोस्तों तेरह इंच मैं रखूँगा इसमें, तो उसके हिसाब से रखकर मैं इसको नाप लेता हूँ। और टी में जो है एल्बो सबसे पहले फिक्स कर लेता हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हो। और एक सिंपल टुकड़ा लगाकर इसको सीधा देखने के लिए मैं लगा देता हूँ। तो आप देख सकते हो इसको मैं फिक्स कर देता हूँ सबसे पहले यहाँ पे। यहाँ पे आप देख सकते हो तेरह इंच और जो तो इसका जो आ रहा है ये भी मैं नाप लेता हूँ, लेफ्ट और राइट का जो भी टुकड़ा आ रहा है, क्योंकि मुझे पूरा दोस्तों राउंड सर्कल बनाना है इसमें से। तो ये भी दोस्तों दोस्तों लगभग पाँच से छः इंच का टुकड़ा आ रहा है इसमें, तो इसको मैं लगा देता हूँ पहले पाइप में और फिटिंग्स में सॉल्यूशन देकर। यहाँ पे आप देख सकते हो। और मैं अभी आपको बताऊंगा दोस्तों जो जेट का बॉडी जेट का जो पॉइंट्स एल्बो है आपको कितने में रखना है, कितने में रखने से आपको कंफर्टेबल होगा, और साथ ही साथ इसका हाइट मेजरमेंट पूरा आपको जानकारी दूंगा। अब मैं आपको नाप कर दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो दोनों का सेंटर तेरह इंच है, पाइप का दोनों का सेंटर यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ।
हाँ फ्लोरिंग में रखते ना ब्रास व्रास सब सेटिंग कर ले ठीक है सोलह के।
दोस्तों तेरह इंच का टुकड़ा जो है, अब दोस्तों जो वहाँ पे ऊपर नापा था तो ग्यारह इंच का इसमें टुकड़ा आ रहा है, सेंटर सेंटर तेरह इंच है तो इसका नीचे, ऊपर का जो टुकड़ा है, नीचे का टुकड़ा दोनों सेम लगेगा तो मैं इसको भी काट लिया हूँ और दोनों एल्बो को सबसे पहले सीधा कर लेता हूँ। यहाँ पे देख सकते हो आप कोई भी इक्वल जो टाइल्स है या फिर मार्बल का इसमें से आप सीधा कर सकते हो। और अब मैं इसका बॉडी शावर का जो पॉइंट है मुझे दोस्तों एक दोस्तों फ्लोरिंग का जो टॉप लेवल है, फ्लोर का टॉप लेवल, उससे मुझे दोस्तों नीचे का पॉइंट जो है बत्तीस इंच में रखना है और ऊपर का पॉइंट आप मुझे फिफ्टी फोर इंच में रखना है। तो इसके हिसाब से मैं मार्किंग ले लिया हूँ डोरी का। जो दोस्तों इसका पैनल है, मैं बाहर टाइल्स जो कोई भी सामान जगह है तो वहाँ पे मैं फिट करूँगा। यहाँ पे आप देख सकते हो वहाँ से जो मैं इसका मेजरमेंट निकाल चुका हूँ तो इसका दोस्तों एल्बो से जो पहला जो टी है दोस्तों नीचे से तो इसका जो नाप लिया हूँ तीन सौ एम एम में आ रहा है पहला जो पॉइंट है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दोनों का जो टुकड़ा है सेम काट लेना है मुझे, लेफ्ट और राइट का, क्योंकि दो पहले जो नीचे का जो दो ब्रास टी है दोस्तों बॉडी शावर के लिए, तो उसका तीन सौ एम एम का टुकड़ा आ रहा है। तो इसको मैं सबसे पहले दोनों में ब्रास टी चिपका लेता हूँ काट कर, और मैं इसको दोस्तों इसको कच्चा फिटिंग कर लूँगा सबसे पहले। उसके बाद में इसका दूसरा जो टी है तो उसको भी मैं नाप लेता हूँ। तो वहाँ से दोस्तों इसका जो है ये आप देख सकते हो यहाँ पे मैं इसको नाप ले लिया हूँ। तो वहाँ से जो है एल्बो से मुझे इसको नापना है, जितना भी मैंने नापा था, एक तीन सौ में आ रहा है और दोस्तों दूसरा जो है, दूसरा जो ब्रास टी है वहाँ से दोस्तों पाँच सौ एम एम आता है। तो मैं इसका जो वहाँ से जो है दोस्तों टाइल्स का फ्लोरिंग का जो डोरी का नाप दिया था वहाँ से इसका मैं मेजरमेंट निकाल लिया था। आपको इसे निकाल लेना है और आपको यहाँ पे जहाँ भी आपका दोस्तों टाइल्स का इक्वल जगह है, टाइल्स सामान लगा हुआ टाइल्स है, वहाँ पे आपको इसको दोस्तों काम इसका पैनल आपको बना लेना है। तो जो है ब्रास टी जो है बिल्कुल सीधा रहेगा आपको। ब्रा, ब्रास टी जो है आप अगर आप दो ब्रास टी आप सीधा रखना चाहते हो तो सबसे इजी तरीका यही होता है। यहाँ पे आप देख सकते हो। अब मैं दोस्तों इसमें लगा देता हूँ, एक तीन सौ एम एम का टुकड़ा आया और दूसरा जो है पाँच सौ एम एम का टुकड़ा आया। दोस्तों दोनों को मैं सबसे पहले इसमें चिपका लेता हूँ इक्वल करके। यहाँ पे आप देख सकते हो फ्लोरिंग का जो टाइल्स है, जस्ट दोस्तों नीचे की तरफ आपको टी का मुंह जो है नीचे की तरफ रखना है ब्रास टी का, और आपको ऐसे पुश कर देना है। तो ब्रास टी जो है बिल्कुल सीधा रहेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो मैं आपको जैसे बता रहा हूँ। अब मैं ये दोनों को भी दोस्तों एल्बो में पुश कर देता हूँ।
पहले पाइप में और फिटिंग्स में सॉल्यूशन देकर इसमें बस टी को नीचे की तरफ आपको टाइल्स में पुश करना है और ज़्यादा हिलाना नहीं है, बस नीचे रखकर आपको ऐसे पुश करना है, खाली ठेल देना है। यहाँ पे आप देख सकते हो जो है ब्रास टी जो है बिल्कुल टेढ़ा नहीं होगा, आप आसानी से ऐसे आप पैनल यहाँ पे बना सकते हो दोस्तों। वहाँ से आप बाथरूम से इसका मेजरमेंट लेकर आगे तो आप देख सकते हो यहाँ से मैं इसका जो है दो बॉडी शावर जो है इसका मैं पैनल बना चुका हूँ। अब मैं इसका फाइनल ऊपर इसको लगा दूंगा। यहाँ पे इसका जो टुकड़ा आ रहा है अब मैं यहाँ से दोस्तों नाप लूँगा और मैं आपको अभी मेजरमेंट करके बताऊँगा कैसे इसका मैंने नाप लिया था और इसका हाइट यहाँ पे आप देख सकते हो बिल्कुल लेवल है। अगर अब मैं अगर यहाँ पे दोस्तों मतलब बाथरूम के अंदर घिसी में मैं काम करता तो इसमें क्या अप डाउन का भी चांसेस ज़्यादा बढ़ जाता।
बोरी में चिपका दिया पीछे में मालूम नहीं
हो ही नहीं सकता।
अब ऊपर का जो दो टुकड़ा है वो भी दोस्तों सेम आएगा, तो मैं दो इसका टुकड़ा जो है छः सात इंच का टुकड़ा जो भी आया था उसको मैं काट लिया हूँ। अब मैं दोस्तों दोनों को जो है दोनों में ब्रश टी में ऊपर का इसमें लगा लेता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो पाइप में और सॉल्यूशन देकर चिपका दिया हूँ। अब मैं दोनों को दोस्तों पुश करूँगा और यहाँ पे जो है दोस्तों मैं इसको लूज रख कच्चा रखा था, इसको मैं आप फाइनल कर लेता हूँ ऊपर का जो मेजरमेंट करने के लिए। यहाँ पे आप देख सकते हो ताकि टेढ़ा ना हो जाए मेजरमेंट के समय। अब मैं इसमें सिंपली सॉल्यूशन लगा दूंगा दोनों में और दोनों के एक साथ में पुश करूंगा और साथ ही साथ मैं इस मुझे इसमें बबल लेवल भी चेक करना है दोनों को, क्योंकि थोड़ा सा भी अगर टुकड़ा बड़ा छोटा होता है एक दो एम एम का भी फ़र्क इसमें आ जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हो अब जो है ये बिल्कुल लेवल है। अब मैं इसमें दोस्तों अब इसका दोस्तों स्पाउट का जो पॉइंट है मैं <clears throat> ऊपर का पॉइंट से दोस्तों आप देख सकते हो इसका ऊपर का जो डायमीटर का वो तीन आउटलेट है। ऊपर वाला भाग से मैं दोस्तों बॉडी जेट का शावर के लिए दोस्तों आउटलेट का पॉइंट लिया हूँ और दोस्तों इसका राइट साइड से मैं इसका स्पाउट का स्पाउट का पॉइंट ले लूँगा।
बराबर मारो।
तो एक दो पाँच सौ बार में दोस्तों काम हो जाएगा। आप अगर थ्री वे आप डायमीटर से बॉडी जेट बनाना चाहते हो तो यहाँ पे आप देख सकते हो आप चार या छः, यहाँ पे मैं दोस्तों चार बॉडी शावर बना रहा हूँ, आप छः भी बना सकते हो। तो छः का भी दोस्तों आपको मेजरमेंट जो रखना है वो भी मैं आपको बता दूंगा दोस्तों। दो दो चार का जो है देखने में अच्छा लगता है, छः छः का जो है बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो आप छः बॉडी शावर भी आप ले सकते हो तीन तीन करके लेफ्ट और राइट साइड में। अब मैं दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो इसका सेंटर निकाल लिया हूँ। अब इसका जो है स्पाउट का जो ब्रास एल्बो का पॉइंट है, इसका जो आड़ा में जो टुकड़ा आ रहा है उसको मैं नाप ले लिया हूँ। अब अब मैं इसको पाइप कटर की मदद से काट लेता हूँ। दोस्तों कितना अच्छा पाइप कटर है आप देख सकते हो, और तुरंत काम हो जाता है इस पाइप कटर में। खास करके दोस्तों पौना और एक इंच का पाइप मतलब थ्री फोर और एक इंच का पाइप आप आसानी से काट सकते हो इस पाइप कटर की मदद से, और बहुत ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग रहेगा। मैं इसको इस पाइप कटर को काफ़ी दिन से यूज़ कर रहा हूँ। इसका प्राइस दोस्तों चौदह सौ रुपया है। अगर आप ख़रीदना चाहते हो तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप ऑर्डर कर सकते हो कर सकते हो।
यहाँ पे आप देख सकते हो, अब मैं इसका सेंटर देख लेता हूँ तीनों का, स्पाउट का और दोस्तों डाइवर्टर का सेंटर सेम होना चाहिए। और शावर भी दोस्तों, क्योंकि सीलिंग शावर आएगा तो बाद में इसका भी सेंटर जो है तीनों इक्वल में रहेगा। अब देख सकते हो, और राइट साइड से जो है, सॉरी इसका जो लेफ़्ट साइड से जो है मतलब स्पाउट का पॉइंट आया है और राइट साइड से मैं आपको इसका शावर के लिए पॉइंट जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो, देख सकते हो। अब मैं इसमें जो टुकड़ा आता है इसको मैं काट कर सबसे पहले इसमें लगा लेता हूँ।
मस्त इसको काम तो कहाँ चला अभी?
तो इसमें पैकी मतलब जॉइन जॉइन से थोड़ा बड़ा टुकड़ा आ रहा है <clears throat> क्योंकि पैनल के बाद में वहाँ पे जगह नहीं है तो वहाँ से मुझे पॉइंट ले जाना है, नहीं तो जो है दोस्तों ओवरटेक का प्रॉब्लम आ जाएगा और भी एक पास ओवर इसमें लग सकता है। इसीलिए यहाँ पे आप देख सकते हो ये मैं दो फोर्टी फाइव से क्रॉस करके इसको मैं वहाँ से दोस्तों ले जा रहा हूँ। अब देख सकते हो दोस्तों शावर के लिए जो है पॉइंट मैं ऊपर उठा दिया हूँ। अब मैं सिंपली उसको ऊपर का जो है टुकड़ा मैं लगा देता हूँ और, और, और मैं आपको बताता हूँ। तो इसको मैं दोस्तों स्पाउट का जो पॉइंट है इसको फाइनल चिपका देता हूँ सॉल्यूशन देकर। तो इसका जितना बड़ा टुकड़ा आ रहा है वो मैं काट लेता हूँ। आप देख सकते हो पॉइंट लगा दिया हूँ। अब जो ऊपर जो दोस्तों सीलिंग शावर आएगा तो ऊपर का ये टुकड़ा जी भी, भी मैं लगा देता हूँ इसमें। और दोस्तों अंत में मैं इसका मेजरमेंट बताऊंगा कौन सा पॉइंट कितने में रखा है और डायमीटर का हाइट कितना है मैं आपको रखना है। बॉडी शावर का भी पॉइंट मैं आपको फाइनल बता दूंगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसको मैं आप चिपका देता हूँ और इसको सीधा कर देता हूँ। और ये जो है मुझे बाद में उसको ऊपर ले जाना पड़ेगा क्योंकि सीलिंग शावर आएगा ऊपर, वहाँ पे सीलिंग बनेगा। आप देख सकते हो दोस्तों बॉडी जो है बिल्कुल फिटिंग हो चुका है। और मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ दोस्तों डोरी का जो सेंटर है दोस्तों 600 सौ mm का टाइल्स आएगा तो उसका 300 में मैं इसका डायमीटर का सेंटर रखा हूँ। और दोस्तों डायमीटर का जो हाइट है दोस्तों, अब फ्लोरिंग का जो टॉप लेवल है उससे फ्लोरिंग का फाइनल लेवल से आप इसको दोस्तों एक मीटर से लेकर आप 48 इंच तक आप रख सकते हो, रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। आपके हाइट के हिसाब से आपको अगर आप ज़्यादा डायमीटर को आपको थोड़ा हाइट में लेना है तो आप ले सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों मुझे जो यहाँ पे मैं डायमीटर को दोस्तों दोनों टाइल्स का जो डोरी है उसका सेंटर में रखूँ ताकि दिखने में अच्छा लगे डायमीटर।
और ये जो दोस्तों बॉडी शावर है दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हो नीचे, नीचे का जो दोस्तों बॉडी शावर है दोस्तों, उसको मैंने फ्लोरिंग का टॉप लेवल से बत्तीस इंच में रखा हूँ। उसको इसका जो सेंटर है ब्रास्टी का सेंटर है। और दोस्तों स्पाउट जो है दोस्तों दोस्तों छः सौ एम एम में है, यहाँ पे आप देख सक देख सकते हो। स्पाउट जो है फ्लोरिंग का टॉप लेवल से छः सौ एम एम में है। और जो डायमीटर का पहला सॉरी बॉडी हेड का पहला जो शावर का पॉइंट है वो दोस्तों फ्लोरिंग का जो टॉप लेवल है फाइनल लेवल से बत्तीस बत्तीस इंच में है और दोनों बिल्कुल इक्वल लेवल में है। यहाँ पे आप देख सक, देख सकते हो। और इसका सेंटर से दोस्तों मतलब पहला वाला जो <clears throat> ब्रास्टी का सेंटर से दूसरा वाला ब्रास्टी का जो गैप है दोस्तों
बाईस इंच रखा हूँ।
और यहाँ पे आप देख देख सकते हो इक्कीस इंच का टुकड़ा है उसके बीच में। और इसका जो मतलब सबसे ऊपर वाला जो मतलब ब्रास्टी का हाइट है दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हो चेस्ट लेवल से आपको चेस्ट के हिसाब से आपको रखना है ताकि आपको यूज करने में आसानी हो। तो आपको फाइनल जो है दोस्तों 54 इंच तक आपको रखना है, चौवन इंच में मैं रखा हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हो। अगर आप दोस्तों आपका हाइट के हिसाब से इसको रखना पड़ता है, हाइट थोड़ा कम है तो आपको इससे भी आप बावन इंच में भी आप रख सकते हो फाइनल ऊपर का जो बॉडी शावर का पॉइंट है। और सेंटर टू सेंटर दोस्तों मतलब ब्रास्टी का सेंटर से दूसरा ब्रास्टी का जो सेंटर है उसको मैं तेरह इंच रखा हूँ। बॉडी का जो दोस्तों रेंज होता है उसके हिसाब से आपको रखना पड़ता है। दोस्तों मिलते हैं ऐसी किसी दूसरे video के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, बाय बाय।